कि नमस्कार सिटी हल चल न्यूज चैनल में आपका स्वागत है आप देख रहे हैं सिटी हल चल आपकी आवाज आए हम आपको ले चलते हैं बाल सदन मॉंट्रेश्री स्कूल जहां पर धन तेरस का तोहार हर सो लास के साथ मनाया जा रहा है स्कूल की पीचर्स और बच्चे रंगोली बना रही हैं सुंदर सुंदर रंगोलिया बनाई गई मॉंट्रेश्री बाल सदन स्कूल में नजिवात का पहला स्कूल बाल सदन मॉंट्रेश्री स्कूल भगवान स्री गणेश और लम्मा लक्ष्मिगी पूजा करते हैं बाल सदन मॉंट्रेश्री स्कूल के प्रवंदर और प्रंस्कल आप देख रहे हैं भगवान गणेश्री को तिलग लगाते हैं बाल सदन मॉंट्रेश्री स्कूल के प्रवंदर मालक्ष्मी जी को तिलग लगाकर उनका स्वागत करते हैं धन्तेरस पर कहा गया है कि धन्तेरस के दिन भगवान रनेजी और मालक्ष्मी की पुजा इसे शुरुप से की जाती है आज इसी स्रंखला में बाल सदन स्कूल में छात शात्राव टीचरों और प्रवंदन कंत्रों में धन्तेरस का प्योवार बड़े धुंधाम के साथ मनाया बच्चों ने सुंदर-सुंदर ठंगॉलिया बनाई और बच्चों ने तरवाज परविजाइंदार रंग किया आप देख हैं छोटे छोटे बच्चों के हातों में जो कर्वयर दिखाई देरीए उन्होंने बच्चों में पेंटिंग करका बनाया है क्या बनाया आपने क्या नाम आपका क्या बनाया आपने आपने क्या बनाया क्या नाम आपका क्या बनाया आपका क्या नाम है क्या बनाया आपका क्या नाम है क्या बनाया आपका क्या बनाया आपने क्या बनाया वेटा आपने? आपका क्या नाम है? क्या बनाया? क्या नाम बेटा क्या बनाया आपने आपने स्कूल में कालर्श और भी सच्छा रखी है साथ ही विशेस आकर शड़ रहा है हमारा लशी और गने जी का और आज अब आज अब हो दिवाले की आज दिवाले की ओर शुक्त मैं अन्शु शर्मा नजीबाबाद बाल सदर मॉंटेश्टी स्कूल की शिक्षी का हूँ और मैं आज सभी आप सभी तो नगर वासियों को बाल सदर परिवार की ओर सी शुक्त मैं देना चाहरा है जी डाक्टर साफ जी बाल सदर मॉंटेश्टी स्कूल की शुक्त मैं आज दीवाले की शंकला में आज देना चाहरा है बच्चों की पढ़ाई का तो अंतिम दिन था और आज से पांच दिन की दीव पर्व की जो श्रंकला है हमारे पिवारों की उसका अरम हो रहा है तो आज का दिन बच्चों की इसी पर्व को याद दिलाती हुई एक्टिमिटीज की गई थी जिसमें हमारी ध्याफिकाओं ने बहुती सुंदर धंगोली बनाई बच्चों ने कलर सज्जा की और यहां जो हमारे विशेश आज आकर्शन का दिल रहा वो मा लक्ष्मी और भ यहां जान आजाल सदम मौन्टेश्य स्कूल की और से सभी बच्चों और अभगावकों को भी यह संदेश दिया गया है कि दिपावली सुरक्षित तरीके से मनाएं बच्चों को पठाकों से दूर रखें और एक सवच्च वातावरण केवल बीपों से दिपावली मनाएं और पूरे बातावरन को शुद्ध रखें और फुरक्षा का पिशेज द्यान रखें